ग्रामीण क्षेत्रों में युवाओं को तकनीकी जानकारी प्रदान करने के उद्देश्य से पुलिस भर्ती का प्रशिक्षण शिविर आयोजित किया गया है। राज्य सरकार पुलिस भर्ती के लिए अधिक से अधिक स्थानीय युवाओं का चयन किया जाना चाहिए। गृह मंत्री अनिल देशमुख ने सभी से इसके लिए कड़ी मेहनत करने की अपील की। उन्होंने आज काटोल और कोंढाली में पुलिस भर्ती तैयारी प्रशिक्षण शिविर का उद्घाटन किया। वह उस समय बात कर रहे थे। इस अवसर पर गृह मंत्री की पत्नी आरती देशमुख, पुलिस अधीक्षक राकेश ओला, उप विभागीय अधिकारी श्रीकांत उमरकर, उप विभागीय पुलिस अधिकारी नागेश जाधव, सुभाष कोठे, सतीश रेवतकर और नरेश अड़सरी उपस्थित थे। कैंप का उद्घाटन आज कोंडाली और काटोल में किया गया और थादी पवानी में भर्ती पूर्व तैयारी प्रशिक्षण शिविर आयोजित किए जा रहे हैं। यह वास्तविक पुलिस भर्ती प्रक्रिया को सूचित करेगा। शिविर से पुलिस विभाग में चयन का लाभ मिलेगा। उन्होंने लड़कियों से इस तथ्य का लाभ उठाने की अपील की कि पुलिस भर्ती प्रक्रिया में 30 प्रतिशत सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित है। कोरोना महामारी के कारण राज्य की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है। हालाँकि राज्य सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय के नियमों और शर्तों का पालन करते हुए राज्य में साढ़े पाँच हजार से अधिक पुलिसकर्मियों की भर्ती करने की योजना बनाई। भर्ती प्रक्रिया में स्थानीय युवाओं की भागीदारी बढ़ाई जानी चाहिए। इसके लिए एक शिविर का आयोजन किया गया है। राज्य पुलिस बल में चयन के लिए क्षेत्र और लिखित परीक्षा की तैयारी करें। दृढ़ता और कड़ी मेहनत करने की इच्छा पुलिस बल में चयनित होने का यह सुनहरा अवसर है, ऐसा वक्तव्य देशमुख ने किया। उन्होंने कहा कि राज्य पुलिस बल में बारह हजार पद भरे जाएँगे और पहले चरण में पाँच हजार दो सौ अट्ठानवे पद भरे जाएँगे। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र पुलिस ने कोरोना काल के दौरान अच्छा काम किया था और इस दौरान दो सौ छियानवे पुलिसकर्मी शहीद हुए थे। अब साढ़े बारह हजार पुलिसकर्मियों की भर्ती की जाएगी। इस सन्नी में सौ एकड़ के क्षेत्र में सरकारी भूमि का अधिग्रहण किया गया है। काटोल, नरखेड, कोंडाली और बाजारगांव पुलिस स्टेशन स्थापित किए जाएँगे। उन्होंने कहा कि निकट भविष्य में नागपुर मेट्रो काटोल से नरखेड तक शुरू होगी। शक्ति अधिनियम का मसौदा तैयार किया गया है और यह महिलाओं के खिलाफ गंभीर अपराधों के लिए मौत की सजा का प्रावधान करेगा। इसलिए गृह मंत्री अनिल देशमुख ने कहा कि राज्य में लड़कियाँ और महिलाएँ सुरक्षित रहेगी। राज्य में आगामी पुलिस भर्ती में बड़े चयन के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए तैयार रहे। आरती देशमुख ने इस अवसर पर उपस्थित युवाओं को बधाई दी और उन्हें इस शिविर में अभ्यास करने की अपील की। गृहमंत्री अनिल देशमुख की पहल पर एक पूर्व तैयारी प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया है, इसलिए वह यहाँ के युवाओं के अभिभावक की जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं। बच्चों को जीवन में लक्ष्य निर्धारित करने की आवश्यकता है। उन्होंने युवा लोगों के लिए लक्ष्य निर्धारित किए हैं। पुलिस अधीक्षक राकेश ओला ने प्रशिक्षकों से प्राप्त करने के लिए प्रयास करने की अपील की। पुलिस ने भर्ती प्रक्रिया, क्षेत्र और लिखित परीक्षाओं के बारे में जानकारी प्रदान की। दृढ़ता और कड़ी मेहनत करने के लिए तैयार रहे, पूरी ताकत से तैयारी करें। आप पूरी तरह से तैयार होंगे, जिम्मेदारी आपकी है।
उप संभागीय पुलिस अधिकारी नागेश जाधव ने लोगों से अपील की कि वे इस साल की भर्ती के लिए चयन करने का प्रयास करें, लेकिन अभी नहीं। प्रशिक्षक शिविर Y M Madavi, M A Ramteke, A U Pawar, S B Kuthe, B S Shukla, Akshay Thakare, Manish Thakare, Praveen Tong, Manik Usandi, Vijay Kumbhalkar, Gurudev Khobragade, Ganesh Chouksey, Prasad Ruchke, Rahul Tayde, Nitin Sontakke, Shridhar Jed और चंद्रशेखर मसाराम सहित कुल 20 कोच प्रशिक्षण देंगे। शिविर की शुरुआत Maratha Lancers, Vidarbha youth sports board और सहज फाउंडेशन द्वारा राजू जिम, काटोल और कोंडाली में संयुक्त रूप से की गई है। गृह मंत्री ने कहा कि कोंडाली में 550 और काटोल में 610 सहित कुल 1160 लोगों ने पंजीकरण कराया है।